नमस्कार दोस्तों मैं सुनिनिश शर्मा आपका रक्षम टेक में बहुत-बहुत सुवागत करता हूं फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे वाट इज एचेडियार सीसी टीवी कैमरा एचेडियासी सीटीवी कैमरा कौन से होते हैं इनके क्या बेनिफिट्स होते हैं आज इन सब के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे फ्रेंड्स HDR यानि के हाई डैनमिक रेंज ये एक तरह का स्पेशिलाइजड डिजाइन जो है इमेज सेंसर होता है जिसका इस्तवाल सीसी टीवी कैमरे में किया जाता है जिन CCTV कैमराज के अंदर HDR टेकनोलजी यूश की जाती है उन CCTV कैमराज को HDR CCTV कैमरा कहा जाता है प्रेंड्स जहां लाइट बहुत जादा होती है जिससे कि वीडियो क्वाल्टी खराब होती है reflection की वज़े से भी sunlight की वज़े से भी काफी बार ऐसी condition आती है कि जिससे हमारी video quality खराब हो जाती है normal CCTV camera उस condition में हमें एक अच्छी video quality नहीं दे पाता है friends ऐसा बिलकुल नहीं है कि HDR CCTV camera सिर्फ bullet यानि कि outdoor CCTV camera ही demanding होते है बलकि indoor में भी इनकी अच्छी खासी demand होती है क्योंकि indoor में backlight जो होती है उसकी वज़े से भी काफी बार reflection आता है और video quality खराब होती है तो इसलिए indoor और outdoor डोनों ही परपस से HDR CCTV camera बहुत ही अच्छा है, best है friends वैसे तो जितनी अच्छी light हमें मिलती है video quality camera की उतनी ही अच्छी आती है बट अती हर्चिस की बुरी होती है जब light हमें कुछ ज़्यादा ही मिलती है उस वक्त friends video quality CCTV camera की खराब होनी स्टार्ट होती है इसलिए friends हमें HDR based CCTV camera ही purchase करना चाहिए ताकि इस तरह की परिशानिया हमारे सामने ना आए friends अगर cost की बात करें तो normal CCTV camera के मुकाबले HDR CCTV camera costly होते हैं बट वो इतने ज़्यादा costly नहीं होते हैं कि वो हमारी budget से बहार हो एक normal CCTV camera के मुकाबले HDR CCTV camera ज़्यादा costly नहीं होता है friends वीडियो पसंद आया हो तो इसे like करना और हमारे channel रक्षम टैक को subscribe करना बिलकुल में मत भूलिएगा friends CCTV camera से related या फिर इस वीडियो से related कोई भी अगर आपके पास question है तो आप हमने comment कर सकते हैं we will definitely reply to you as soon as possible friends हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद thanks for watching